आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार 16 जून को होना है उपचनाओ तीन दोग सभा सीटो और साथ विधान सभा सीटों पर है उपचनाओ उपचनाओ में कौन पड़ेगा किस पे भारी किसको मिलेगी जीत किसको मिलेगी हाई रामपूर और आजमगड की सीट पर चरचाएं टेज लोगसभा के चुनाओं वैसे तो 2024 में होने हैं लेकिन उससे पहले ही उत्तरप्रदेश में सियासी पारा चड़ा हुआ है देश की तीन लोगसभा सीटे और साज इधान सभा सीटों पर 23 जून को उपचुना होने वाला है इनमें सबसे ज्यादा उत्तरप्रदेश की आजमगड़ों रामपूर लोगसभा सीट सुर्खियों में वनी हुई है क्योंकि दोनों सीटे सपा के सांसदों के स्थिवा देने के बाद खाली हुई है गौर तलब है कि आजमगड़ से सपा मुखिया खिलेश यादो तो रामपूर में आजम खास सांसद चुने गए थे विधान सभा चुनाओ जीतने के बाद दोनों ने अपनी लोग सभा सीटे छोड़ दी थी तो वहीं बीजबी की कोशिस है कि दोनों सीटों पर कमल खिले जिसकी वज़ा से सीम योगी लागातार इन सीटों पर ताबट तोड़ प्रचार कर रहे हैं तो दूसरी ओर सापा के सामने भी दोनों सीटों को फिर से जीतने की चुनाओती बनी भी है इनके अलावा मायावती की पार्टी बसपा ने भी आजमगर्ण से अपना प्रत्याशी उता रहा है हाला कि रामपूर में बसपा नहीं लड़ रही है तो वहीं दूसरी ओर आजमगर्ण लोग साभा सीट के जौती समीकरण की हम बात करें आजमगर्ण लोग साभा सीट पर साभा ने अखिलेश के चचेरे भाई धर्मेंद्र यादो पर दाओ खेला है क्योंकि 19 लाख वोट वाली सीट पर साभा के 11 वोट बैंक का 26 फीसदी और मुस्लिम वोटरों का 24 फीसदी है तो कुल मिलाकर 50 फीसदी वोट इस सीट से सपा के मजबूत बताय जा रहे हैं तो वही राबपूर सीट की अगर हम बात करें तो इस सीट पर आजमखा के करीबी माने जाने वाले आसिम रजा पर डाओ खेला गया है तो उधर आजमगर सीट पर बीजोपी ने एक बार फिर दिनेश लाल यादा और्पनी रहुआ को मैदान में उतारा है जिसको लेकर बीजोपी को पूरा भरोसा है कि वो यादा वोट बैंग में सेंद लगाएंगे तो वहीं दूसरी और पीछडे और स्वड मत दताओ के सहयोग से वे अपनी जीत सुनिश्चत करेंगे इसके अलावा दूसरी चर्चिस सीट रामपूर में भाजपा की घंस्याम लोधी को मैदान में उतारा है दरसल बस्पा भी दलितों और मुसल्मानों के जौति गड़ित को देखते हुए अपनी जीत का दावा कर रही है बता दे कि आजमगर्ड लोगसभा सीट में यादों मुसल्मानों के बाद दलित मत दताओ की सबसे बड़ी संख्या है इस लोगसभा सीट पर कुल दलित वोटरों की संख्या 20 फीसदी है बस्पा ने गुड़ु जमाली को अपना उमिद्वार बनाया है बस्पा मुसलिम और दलित वोटरों के गट बंधन के दम पर अपनी जीत सुनिश्यत करने का दावा कर रही है क्योंकि बस 45 फीसदी वोटरों पर अपनी पकड बता रही है अब देखना दल्चोस्प होगा कि इस उप्चुनाव में कौन जीत हासिल करता है क्या सपा अपनी सीटों को बरकरार रखने में काम याब होगी या भाजपा अपनी जीत का पर्चम लहराईगी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार